दोस्तो एक खूबसूरत चेहरे का आकर्षन उसके गालों से ही होता है यदि आपके गाल पिछके हुए हो तो वैं आपकी खूबसूरती को बिकार देते हैं इससे आपके जबडे की हड़ी आपकी त्वचा के ओपर उबरी हुई दिखाई देने लगती है और इनसान बहुत ही दुबला पतला दिखाई देता है जबकि गोल मटोल और फूले हुए गाल किसी भी चेहरे पर चारचांद लगा देते हैं दोस्तो पिछके हुए गाल ना तो हमें खुद पसंद आते हैं और ना ही देखने वाले को अच्छा लगता है ऐसा होने पर हमारा आतम निश्वाश भी घड़ जाता है क्योंकि पिछके गालों की वज़े से चेहरे की रोनक बिगड़ जाती है मगर स्वाल यह है दोस्तो कि हम अपने गालों को अकरशक और गोल मटोल कैसे बनाएं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताने वाला हूँ कि आप अपने गालों को सुन्दर, अकरशक और गोल मटोल कैसे बना सकते हैं प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल मारूती संजीवनी को और दवाएं बेल के निशान को मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सिग्रेट, तंबाकू, गुटके का अधिक सेवन करना, पानी कम पीना यह सब पिछके हुए गालों का ही कारण होते हैं इसलिए दोस्तों अगर आप मेरे बताए गए नुस्के के साथ साथ अगर आप अपने खाने में पोस्टिक आहार की मात्रा को बढ़ा दें और पूरे दिन में कम से कम एक गिलास दूद का सेवन रोजाना करेंगे तो आपको मेरे बताए गए नुसके के बहुत ही जल्दी अच्छे रिजल्ट्स मिलने लगेंगे ऐसी मेरी गरेंटी है आप से तो चलिए दोस्तों अब हम जान लेते हैं पिछके गालों को सुंदर और अकरशक और गोल मोटॉल बनाने के दो घरेलू नुसको के बारे में इसके लिए सबसे पहले हमें जुरूरत पड़ेगी एक सेब की दोस्तों सेब पोशक तत्वों से बरबूर होता है इसलिए यह हमारे गालों को अकरशक बनाने में एहम भूमी का निबाता है साथ ही साथ इसमें पाए जाने वाले एंटी ऑक्सिडेंट चहरे पर चुरियां परने से भी रोकने में मदद करते हैं बिना छिलका उतारे आदे सेब को मिकसर में ग्राइन करके इसका एक पेस्ट बना ले अब इस पेस्ट को अपने गालों पर लगाते हुए पांच मिनट तक इसकी हलके हाथों से मसाज करें इसके सूक जाने के लगभग 20 मिनट बाद चहरे को हलके गुनगुने पानी से अच्छी तरह से क्लीन कर ले इसके इलावा आप एक और भी असरदार नुस्के का इस्तिमाल कर सकते हैं एक चमच ग्लिसरीन और एक चमच गुलाब जल को मिलाकर अच्छी तरह से मिक्स कर ले और रात को सोने से एक घंटा पहले इसे अपने चहरे पर लगाएं अब रात भर इसे ऐसे ही लगा रहने दें और सुबह हलके गरम पानी से चहरे को अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए दोस्तो इन दोनों नुस्कों में से आप किसी भी एक नुस्के का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके कुछी दिनों के इस्तेमाल के बाद आप देखेंगे कि आपका चहरा यानि आपके गाल भरने लगे हैं और पहले से ज़्यादा अकर्शक और गोल मटोल दिखने लगे हैं तो प्यारे दोस्तो अगर आपको मेरा यानुस्का अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जुरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें धन्यावाद दोस्तों